हेलो दोस्तों, Target UPSC Prelims 2024 MCQ Practice series के इस खंड में आपका स्वागत है। अभ्यास से विश्वास और विश्वास से सफलता की ओर बढ़ाते हैं कदम भारतीय इतिहास एवं कला संस्कृति के इस खंड के माध्यम से। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सफर को। पटल पर पहला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा छोटे सार्वजनिक बाजारों तथा बड़े व्यापारिक केंद्रों के बीच के स्थानीय विनियम विनिमय केंद्र को इंगित करता है? अब आपको इस ऑप्शन में से सही उत्तर का चयन करना है। ऑप्शन ए मंडपिका, ऑप्शन बी तेवराम, ऑप्शन सी गण या ऑप्शन डी अग्रहार। तो दरअसल मंडपिका या मंडी उपनगरों में स्थित बाजार होते थे जहां गांव के लोग अपने उत्पाद बेचने के लिए लाते थे। अतः मंडपिका छोटे सार्वजनिक बाजारों तथा बड़े व्यापारिक केंद्रों के बीच एक स्थानीय विनिमय केंद्र को इंगित करता है। इसलिए विकल्प के लिहाज से आप देखें तो आपका विकल्प ए बिल्कुल सही हो जाता है। तेवरम की जहां तक बात है तो तेवरम तमिल भाषा के शैव भक्ति काव्य का बारह खंडों का संग्रह है जिसे तिरुमुरई कहा जाता है। तिरुमुरई के पहले सात खंडों को ही तेवरम कहा जाता है। गण की जहां तक बात है तो गण शब्द की व्युत्पत्ति गण धातु से हुई है जिसका अर्थ ही होता है गिनना। शाब्दिक रूप से गण का अर्थ जन या जाति नहीं है, अपितु बल्कि कुछ लोगों के जो शिथिल समूह का ये सूचक होता है। तथापि ऐसा प्रतीत होता है कि वैदिक साहित्य में अनेक स्थलों पर यह जनजातीय संगठनों के अर्थ में भी प्रयुक्त हुआ है। धार्मिक संस्थानों को दिए गए भूमि अनुदानों को ब्रह्मादेय कहा जाता था। वहीं आप देखेंगे कि जो अग्रहार है, अग्रहार पुजारियों की बंदोबस्ती, मंदिरों और मठों को दान दी गई भूमि सामान्य किराएदारी के रूप में उपयोग किए जाने के अलावा एक अधिकार भी निहित होता था। तो अग्रहार और गण के बारे में जानकारी थी, तेवरम के बारे में बताया गया। इस संदर्भ में सही विकल्प आपका ए होगा। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि प्राचीन दक्षिण भारत में संगम साहित्य के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? विकल्प ए, संगम कविताओं में भौतिक संस्कृति का कोई संदर्भ नहीं है। विकल्प बी, वर्ण सामाजिक वर्गीकरण संगम कवियों को ज्ञात था। विकल्प सी, संगम कविताओं में समर शौर्य का कोई संदर्भ नहीं है। विकल्प डी, संगम साहित्य में जादुई ताकतों को असंगत बताया गया है। अब आपको इनमें से कोई एक सही विकल्प का चयन करना है। तो दरअसल संगम साहित्य के रूप में जाने जाने वाले जो कविताओं का संग्रह है वो छह शताब्दियों में लगभग कब से कब तक, तो 300 बीसी से लेकर 300 बीसी से इसकी शुरुआत होगी और 300 ईस्वी तक यहाँ तक जाके ये लगभग छह शताब्दियों का ये कालखंड है जिसको ये कवर करता है। इसमें तमिलों द्वारा विविध सामाजिक पृष्ठभूमि में इसको निर्मित किया गया था। ये कृतियां आरंभिक तमिल संस्कृति के साथ साथ दक्षिण भारत और भूमध्य सागरीय पश्चिम एशिया तथा दक्षिण पूर्व एशिया के बीच व्यापार संबंधों पर भी प्रकाश डालती हैं। नायकों और संरक्षकों की प्रशंसा वाला वर्दिक साहित्य होने के कारण समाज और अर्थव्यवस्था के विभिन्न पहलुओं पर इसकी चिंता स्वाभाविक थी। संगम साहित्य में पवित्र या जादुई शक्तियों में विश्वास जताया गया है, जिसे अनकु कहा जाता था। क्या कहा जाता था? अनकु, ये कहा जाता था। संगम साहित्य किसी विशेष सामाजिक या धार्मिक समूह का उत्पाद नहीं है और न ही इसे किसी शासक अभिजात वर्ग द्वारा दरबारी साहित्य के रूप में प्रयोजित किया था। लगभग 600 वर्षों की लंबी अवधि में विभिन्न समय बिंदुओं पर रचित और विभिन्न स्तरों के व्यक्तियों, राजकुमारों, सरदारों, किसानों, व्यापारियों, कुम्हारों, लुहारों, बढ़ई और ब्राह्मण, जैन एवं बौद्धों द्वारा लिखित कविताएं विषम सामाजिक समूहों से संबंधित हैं। तो ये आप ध्यान रखें कि इसमें कई सामाजिक समूहों से संबंधित है, इसलिए विकल्प की अगर बात करें तो यहाँ पर बी विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। अगले प्रश्न की तरफ चलें। अगला प्रश्न है, उरयूर प्रसिद्ध है। आपको बताना है विकल्पों के आधार पर यह चेरों की राजधानी थी या प्राचीन काल में सूती कपड़ा के व्यापार के लिए प्रसिद्ध है या मोतियों के लिए प्रसिद्ध थी या घोड़ों के लिए प्रसिद्ध थी। तो उपर्युक्त विकल्पों के आधार पर आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो दरअसल चोल राजनीतिक सत्ता का केंद्र उरयूर था, जो बेसिकली सूती कपड़े के व्यापार के लिए मशहूर था। इसलिए अगर विकल्प में देखें तो बी आपका विकल्प बिल्कुल सही है। उरयूर तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली शहर का भी प्राचीन नाम है। यह त्रिची शहर के सबसे व्यस्त इलाकों में से एक है। उरयूर शुरुआती दौर में चोलों की राजधानी थी। चोल शासकों ने दक्षिण भारत और श्रीलंका के पूर्वी तट पर कब्जा कर लिया था, जो कि दसवीं शताब्दी से लेकर तेरहवीं शताब्दी तक, तेरहवीं शताब्दी ईस्वी में ये लोग प्रमुख थे। वे कावेरी घाटी, तंजौर जिसको तंजावुर भी कहते थे, और उरयूर शहरों में स्थित थे। और संगम काल में उरयूर कपास के व्यापार का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। तो बेसिकली सूती कपड़ा के व्यापार के लिए ये जाना जाता था, इसलिए बी विकल्प आपका बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की तरफ चलें। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन से युग्म सुमेलित हैं। यहाँ पर दो अलग अलग युग्म दिए गए हैं, वल्लाल धनी किसान, अरसर शासक वर्ग, कडेसियर खेत मजदूर। तो विकल्पों के आधार पर आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो दरअसल वल्लाल जो है वो धनी किसान होते थे, ये बिल्कुल सही है। अरसर शासक वर्ग भी होता था, यह भी सही है। और कडेसियर खेत का मजदूर होता था, उसको कहा जाता था, यह भी सही है। तो इस, इस प्रकार आपके तीनों ही विकल्प जो हैं वो सुमेलित हैं, तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि तमिल राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पांड्य राज्य में अश्व पश्चिमोत्तर भारत से स्थल मार्ग के द्वारा मंगवाए जाते थे, पहला कथन है। दूसरा है एनार्ड की उपाधि सेनाध्यक्षों को दी जाती थी। तीसरा है पेरियार लोग चर्म का कार्य करने वाले खेत मजदूर थे। अब आपको सही विकल्प का चयन करना है कि इनमें से कौन से विकल्प सही हैं, केवल एक, दो, केवल दो, दो और तीन या एक, दो, तीन, तीनों। तो दरअसल हम विचार करते हैं पांड्य राज्य में जब आप देखेंगे अश्व जो हैं वो समुद्र के रास्ते से मंगवाए जाते थे, इसलिए पहला विकल्प आपका गलत हो जाएगा। यहाँ स्थल मार्ग की चर्चा की गई है, स्थल मार्ग से नहीं बल्कि समुद्र मार्ग से आते थे। एनार्ड की उपाधि सेनाध्यक्षों को औपचारिक अनुष्ठान के साथ दी जाती थी, अतः कथन दो आपका सही है। पेरियार लोग कृषि मजदूर थे, साथ ही ये लोग पशु चर्म का कार्य भी करते थे और चटाई के रूप में इनका इस्तेमाल करते थे, अतः कथन तीन भी आपका सही है। इस लिहाज से अगर विकल्प के तौर पर देखें तो दूसरा और तीसरा सही होगा, तो सी विकल्प आपका सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि दक्षिण भारत में प्रशासनिक व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? आपको गलत कथन का चयन करना है। विकल्प ए, राजा किसानों से नियमित कर के अलावा विष्टि अर्थात बेगार भी लेता था। दक्षिण भारत में तीन प्रकार के गांव होते थे, उर, सभा और नगरम। साथ ही इनमें उर गांव ब्रह्मादेय अर्थात ब्राह्मणों को दिए जाते थे। चालुक्य क्षेत्रों में गांव की कार्य व्यवस्था गांव के श्रेष्ठजन करते थे। अब इसमें से आपको गलत कथन का चयन करना है। तो दरअसल दक्षिण भारत में तीन प्रकार के गांव दिखाई देते हैं, उर, सभा और नगरम। उर, सभा और नगरम, ये दक्षिण भारत में तीन प्रकार के आपको गांव दिखाई देंगे। इनमें उर सबसे ज्यादा प्रचलित थे, जिसमें किसान रहते थे। ऐसे गांवों में ग्राम प्रधान का यह कर्तव्य होता था कि गांव वालों से कर वसूल करे। सभा कोटि के गांव ब्रह्मादेय अर्थात ब्राह्मणों को दिए जाते थे। ऐसे गांवों पर अनुदान प्राप्त करता व्यक्ति का अधिकार होता था। नगरम में व्यापारियों और वणिकों का जो वणिक वणिक होते थे, वणिकों का मिला जुला वास होता था और उन्हीं का प्रभाव होता था। अतः विकल्प सी आपका जो है वो असत्य है। तो विकल्प सी को असत्य के रूप में असत्य कथन ही चयन करना है। राजा किसानों से नियमित कर लेता था। फसल के भूमि कर में से में लेने के अतिरिक्त राजा किसानों से अन्न, स्वर्ण, गुड़ आदि वस्तुएं लेता था। इसके अतिरिक्त राजा को विष्टि अर्थात बेगार लेने का भी अधिकार प्राप्त था। तो इस लिहाज से आपका यहाँ पर असत्य कथन के लिहाज से सी विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है शिल्पद्दिकारम की रचना तेलुगु भाषा में की गई थी। दूसरा है कनिष्क के सिक्कों पर अग्रभाग में राजा तथा पृष्ठ भाग में देवता का अंकन है। अब आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो दरअसल शिल्पद्दिकारम तमिल महाकाव्य है।
तेलुगु नहीं है, इसलिए कथन एक आपका गलत हो जाएगा। तेलुगु भाषा में नहीं बल्कि तमिल महाकाव्य है, इसलिए एक कथन गलत है। उसके बाद कनिष्क के सिक्कों पर अग्रभाग में राजा तथा पश्च भाग में देवता की आकृति अंकित है, अतः कथन दो आपका सही है। इस लिहाज से आपका केवल दूसरा कथन सही है, इसलिए विकल्प बी आपका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलें। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ गहपति है, दूसरी तरफ जमींदार तथा छोटे किसान, दूसरी तरफ वेल्लावर बड़े जमींदार या उलवर हलवाहा। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है, कौन कौन सा युग्म सही है, विकल्प के आधार पर चयनित करिए। तो दरअसल बौद्ध ग्रंथों में आप देखेंगे भूमिहीन खेतिहर जो श्रमिक थे, छोटे किसान थे तथा बड़े जमींदार थे, इनका उल्लेख मिलता है। पाली भाषा में गहपति शब्द का प्रयोग छोटे किसानों और जमींदारों के लिए किया गया है। बड़े बड़े जमींदार और ग्राम प्रधानों का पद प्रायः वंशानुगत होता था। आरंभिक तमिल संगम साहित्य में भी गांव में रहने वाले विभिन्न वर्गों के लोगों का उल्लेख है, जैसे वेल्लालर या बड़े जमींदार, हलवाहा उलवर भी कहा जाता था और दास जिनको अड़िमई कहा जाता था। इस लिहाज से उल्लेखनीय है कि गहपति घर के मुखिया को भी कहा जाता था। कभी-कभी नगरों में रहने वाले संभ्रांत व्यक्तियों के लिए तथा व्यापारियों के लिए भी इस शब्द का प्रयोग किया जाता था। इस लिहाज से अगर विकल्प देखें तो डी अर्थात तीनों ही यहाँ पर सही प्रतीत हो रहे हैं। गहपति छोटे जमींदार किसान कहलाते थे, वेल्लालर बड़े जमींदार और उलवर हलवाहा को कहा जाता था। अगले प्रश्न की तरफ चलें। अगला प्रश्न है, तमिल ग्रंथों में उल्लिखित कलाबू और कारपू शब्द किस संदर्भ में प्रयुक्त हुए हैं? ए भूमि कर के संदर्भ में, बी योद्धा वर्ग के संदर्भ में, सी विवाह के संदर्भ में, डी गुप्तचर व्यवस्था के संदर्भ में। अब आपको इनमें से सही विकल्प का चयन करना है। तो दरअसल तमिल ग्रंथ तोलकाप्पियम में आठ प्रकार के विवाहों का उल्लेख है, जिसके तहत कलाबू एवं कारपू विवाहों का भी वर्णन किया गया है। कलाबू एक प्रकार का प्रेम विवाह होता था। मौजूदा समय में जैसे लव मैरिज है, वैसे कलाबू एक प्रकार का प्रेम विवाह था, जबकि कारपू माता पिता द्वारा तय संबंध पर आधारित विवाह था, जस्ट लाइक अरेंज मैरिज। कलाबू विवाह समाज में निंदनीय समझा जाता था, जबकि कारपू विवाह में धार्मिक और सामाजिक परंपराओं का अनुसरण किया जाता था। तमिल समाज में बाल विवाह का प्रचलन नहीं था। इस लिहाज से अगर विकल्प के बारे में देखें तो आपका इसमें से सही विकल्प सी होगा। ये विवाह के संदर्भ में ही प्रचलित दोनों शब्द हैं। अगले प्रश्न की ओर चले। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पद प्राचीन काल के दौरान दक्षिण भारत में उन कृषि मजदूरों के लिए प्रयोग होता था जो जानवरों की खाल का कार्य भी करते थे? पेरियार, वल्लाल, अरसर या पोलीगर। तो दरअसल प्राचीन दक्षिण भारत में पेरियार निम्न श्रेणी के कृषि श्रमिक थे जो पशुओं की खाल या चर्म का काम भी करते थे, इसलिए विकल्प आपका ए बिल्कुल सही होगा।
सेनाध्यक्षों को औपचारिक अनुष्ठान के साथ एनाड की उपाधि दी जाती थी। साथ ही आप देखेंगे चोल और पांड्यों के शासनकाल के दौरान वल्लाल धनी किसान होते थे, जबकि शासक वर्ग को अरसर कहा जाता था। पोलीगार प्रादेशिक प्रशासनिक और सैन्य राज्यपाल थे। इस लिहाज से आपका ए विकल्प यहाँ बिल्कुल सही है, आप इसको ध्यान रखेंगे। अंत में आज के इस खंड की समाप्ति होती है और समाप्ति के साथ साथ आपको हम बताएं कि सफलता का एक ही रास्ता है, निरंतर मेहनत। आप निरंतर मेहनत करते रहें अब और अभ्यास से विश्वास और विश्वास से सफलता की राह पर आप शीघ्र पहुंचेंगे, ऐसी हमारी आशा है। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।